हाँ, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवंथ। ध्यान देंगे थोड़ा सा, थोड़ी सी बात को अगर केयरफुली आप सुन लेंगे, ध्यान देंगे, तो निश्चित रूप से आपका ये क्वेश्चन बहुत इजी लगेगा आपको। और वो बात क्या है, सबसे पहले देखिए ये चार पार्ट हैं किसी ग्राफ के, है ना। ये वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है। बात ये है, एक्स एक्सिस पर वाई की वैल्यू जीरो होती है और वाई एक्सिस पर एक्स की वैल्यू जीरो होती है। समझ में आई ये बात? The value of y on x axis will be zero and value of x on y axis will be zero. X अक्ष पर वाई की वैल्यू पूरे यहां से लेकर के यहां तक जीरो है और वाई अक्ष पर एक्स की वैल्यू जीरो होती है। अब क्वेश्चन ये है कि कोई पॉइंट है, कोई बिंदु है जो एक्स एक्सिस पर लोकेट है, एक्स एक्सिस पर स्थित है, और उस बिंदु से एक बिंदु इधर और एक बिंदु इधर, दो बिंदु दे रखे हैं ए और बी, ये इक्वल डिस्टेंस है। यहां बिंदु पी लिख लेते हैं हम, पी बी के बीच में उतनी डिस्टेंस है जितनी ए पी के। प्रश्न की प्रॉब्लम क्या है? The point is on X axis, point X axis पर स्थित है और ए से उतनी दूर है जितना कि बी से, तो हमें इसके कोऑर्डिनेट्स फाइंड करने हैं। अब इसके कोऑर्डिनेट्स फाइंड करेंगे तो आप लोगों को मैंने बात बताई है, उसी बात के मुताबिक इस पर y की वैल्यू जीरो होती है, किसकी? ये x एक्सिस है ना, तो इस पर हम x की जगह पर तो x लिख दें, फाइंड कर लेंगे, और y की जगह पर हम क्या रख दें, जीरो रख दें। A के कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं दो कोमा माइनस पांच और b के कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं दो कोमा माइनस नौ। तो अब आप इस प्रॉब्लम को इस तरीके से हल कर सकते हैं, the distance between A P, A P के बीच की दूरी, बीच की दूरी equals to distance of P B, P B के बीच की दूरी। अब अपने आप ही यहां पर अगर इस बीच दूरी सूत्र के फॉर्मूले में आप अगर इस कोऑर्डिनेट्स को पुट करेंगे, रखेंगे, तो अपने आप ही इस x की वैल्यू फाइंड हो जाएगी। इसकी x की वैल्यू फाइंड हो जाएगी। हम ए पी के बीच की दूरी निकालें तो वही फॉर्मूला वही है, x two minus x one. तो यहाँ एक्स टू क्या है, ए पी को ले रहे हैं हम, ए और पी को ध्यान में रखें। एक्स टू की वैल्यू एक्स, और एक्स वन की वैल्यू दो प्लस वाई वन की वैल्यू पाँच, वन की ले लो इससे टू की ले लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इससे, माइनस पाँच माइनस पाँच का होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट। इसी प्रकार से पी बी को लेंगे तो पॉइंट ये एक्स टू है, या इसको मान लो एक्स टू नीचे से ले लेंगे तो एक्स माइनस टू का whole square plus zero minus नौ माइनस माइनस नौ, ये लो ऐसे कर लेता हूँ मैं। एक्स माइनस टू का whole square plus zero plus के पाँच हो गए ना, तो पाँच का square equal minus x minus two का होल स्क्वायर प्लस नाइन का होल स्क्वायर। अब देखिए दोनों तरफ़ स्क्वायर लगा हुआ है, इसलिए हम इसको कह सकते हैं दोनों पक्षों को वर्ग करने पर, दोनों पक्षों को स्क्वायर करेंगे ना, सेम बिहेव करते हैं हम दोनों साइड में, इसलिए दोनों पक्षों का वर्ग करने पर वर्गमूल का जो चिन्ह आप लोगों के सामने स्क्वायर रूट का वो हट जाएगा। हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब उसका स्क्वायर निकाल दो, x माइनस टू को x माइनस टू से सोल्व करेंगे तो आइडेंटिटी यूज़ करनी चाहिए आपको, सातवीं आठवीं क्लास में पढ़ी होगी आप लोगों ने। वो आइडेंटिटी क्या है, जब a प्लस बी को a प्लस बी से मल्टीप्लाई करें तो a square plus two a b plus b square formula लगता है। उसी प्रकार से अगर a माइनस बी को a माइनस बी से ही मल्टीप्लाई करें तो ये आइडेंटिटी लगती है a square plus minus two a b plus b square. इसी प्रकार से जब a माइनस बी को a प्लस बी से मल्टीप्लाई करना हो तो आइडेंटिटी लगती है a square minus b square. ये ध्यान में रखना चाहिए। इस तरीके की तीन चार आइडेंटिटीज हैं, वो आइडेंटिटीज हर जगह पर काम आती हैं, स्पेशली इसमें अलजेब्रा में। X माइनस टू को x माइनस टू से हल करेंगे ना, मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस चार और पाँच को पाँच से करेंगे तो पच्चीस। एक्स माइनस टू को एक्स माइनस टू से मल्टीप्लाई करेंगे, x square minus four x plus four और नाइन को नाइन से मल्टीप्लाई करते ही एट्टी वन। अब इसका ट्रांसफ़र कर लें, पक्षांतर कर दें इनको, तो जो चर संख्या है, वेरिएबल वाली संख्या है एक्स वाली, उनको एक तरफ़ ले लेते हैं और जो सीधे नंबर है मैथमेटिक्स के उनको हम एक तरफ़ ले लेते हैं। तो x square minus four x minus x square और फोर एक्स हमने कहीं गलती कर दी। हाँ आगे देखिए, पक्षांतर करें इसका, x square minus x square, ये माइनस के फोर एक्स हैं, उस फोर एक्स को इधर लेके आएँगे तो माइनस का, अब ये फोर प्लस एट्टी वन, इस फोर को इधर भेजेंगे तो माइनस का, और इस ट्वेंटी फाइव को इधर भेजेंगे तो माइनस का। समझ में आई कि इतनी बात? अब देखो, अगर एक जैसी डिजिट हो तो उनको प्लस माइनस करते हैं, तो एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर को माइनस करेंगे तो क्या आएगा? ज़ीरो। इसका मतलब हम ऐसे कह सकते हैं कि इन एक दूसरे को कैंसिल कर दें, ये दोनों एक ही सिंबल के हैं, इसलिए प्लस माइनस के आठ एक्स, इस फोर से इस फोर को कैंसिल कर दूँ, एट्टी वन में से ट्वेंटी फाइव को माइनस करो तो कितने आते हैं? फिफ्टी सिक्स, कितने? फिफ्टी सिक्स, और x equal to fifty six divide by minus eight, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी? माइनस सेवन। एक्स की वैल्यू माइनस सेवन आ गई। यहाँ हमने x पुट किया था, x लिट किया था, माना था इसको, तो अब p के निर्देशांक क्या आ गए? माइनस सात कॉमा ज़ीरो। इसका मतलब यहाँ हमने जो ड्रॉ किया है वो लाइन यहाँ नहीं है, इस साइड में थी, माइनस सेवन में थी। यह तो सिर्फ आपको कच्चे चित्र के माध्यम से आप लोगों को बताया था। ये आपके आंसर होंगे। हाँ बच्चों, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पांच है शायद, पांच या छह जो भी है। क्वेश्चन में दे रखा है, दो पॉइंट दे रखे हैं, P और Q, दो बिंदु हैं P और Q, P to Q, P से लेकर के Q तक। P के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो दो कॉमा तीन और Q के हैं दस कॉमा वाई। और क्वेश्चन में अब की बार सॉल्यूशन दिया है सामने वाले ने, वैल्यू दी है कि P और Q के बीच की जो डिस्टेंस है वो 10 यूनिट है, 10 इकाई है। तो आप इस Y की वैल्यू निकालेंगे। कैसे निकालें? P B के बीच की दूरी सीधा ही लिख देता हूं मैं, P Q के बीच की दूरी बराबर 10, और P Q के बीच की दूरी निकालेंगे तो x two minus x one formula लगाएंगे, तो x टू माइनस एक्स का whole square, y two minus y one का होल स्क्वायर दस। अब यहां माइनस माइनस प्लस हो गया, सीधा लिख दूं, दस में से दो माइनस करेंगे तो आठ, आठ का स्क्वायर हो गया एट्टी फोर, सिक्सटी फोर, और y प्लस तीन का होल स्क्वायर यानी y प्लस तीन को y प्लस तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो y square plus six y plus nine equals to hundred, sorry ten. अब यहां पर अगर अपने ये लिखें कि दोनों पक्षों को वर्ग करें, दोनों पक्षों को स्क्वायर करने पर पक्षों को स्क्वायर करेंगे तो देखिए इसका स्क्वायर रूट का चिन्ह हट जाएगा, 64 plus y square plus six y plus nine equals to, इसको स्क्वायर करना पड़ेगा, इसका तो स्क्वायर का चिन्ह हट गया और इसको स्क्वायर कर लेंगे तो ये हो गया 100। अब y square plus six y equals to, या सबको एक तरफ ले लो क्योंकि यहां पर द्विघात समीकरण बन रही है, तो ये 64 है, ये प्लस के 9 है, ये माइनस के 100 है, बराबर में zero. Y square plus six y, चौसठ और नौ कितने होते हैं, तिहत्तर, तिहत्तर में से 100 को माइनस करेंगे तो 27 बराबर जीरो। अब इस इक्वेशन को आप लोगों को द्विघात समीकरण के माध्यम से हल करनी पड़ेगी। द्विघात समीकरण के माध्यम से कैसे हल करें, ध्यान दें थोड़ा सा, इजी क्वेश्चन है लेकिन द्विघात समीकरण बीच में फंसने के कारण ये थोड़ा सा आप लोगों के लिए हो सकता है डिफिकल्ट हो। Y square plus six y plus minus seven twenty seven equals to zero. तो आप इस सिक्स वाई के इस तरीके से टुकड़े करो कि जोड़ने पर सिक्स आ जाए और मल्टीप्लाई करने पर ट्वेंटी सेवन आ जाए। तो नौ और तीन कर दूं, नौ में से तीन को माइनस करेंगे ना तो सिक्स आएंगे और नौ को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी सेवन आएंगे। ये द्विघात समीकरण है। नौ माइनस तीन minus twenty seven equals to zero. Y square plus nine y minus three y minus twenty seven equals to zero. Y square plus nine y का एक पेयर बन गया, three y minus twenty seven का एक पेयर बन गया। इसमें कॉमन ले लेते हैं हम वाई को, तो वाई प्लस नाइन आ गया, और इसमें हम थ्री को कॉमन ले लेते हैं तो वाई प्लस नाइन, माइनस से जब माइनस को डिवाइड करेंगे तो प्लस हो जाएगा, equals to zero. Y plus nine equals to zero और y minus three equals to zero. Y equals to minus nine या फिर वाई इक्वल्स टू प्लस का थ्री। तो यहां पर जो y की वैल्यू इसने पूछी है, y की वैल्यू इसने यहां जो पूछी है उसकी वैल्यू y बराबर माइनस नौ अथवा तीन, ये आपके आंसर हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, ओके।